गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का STUDY INDIA यूट्यूब चैनल पर। तो आइए शुरू करते हैं आज हम 23 दिसंबर 2018 का current affairs का वीडियो, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। अगर अभी तक आपने STUDY INDIA यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, और हाँ, नए वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन बटन पर क्लिक करना भी ना भूलें। अगर आप इस वीडियो की PDF file प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे telegram group से जुड़ जाइए, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि बाकी लोग भी हमारे साथ जुड़ जाए और वीडियो को देख सकें। चलिए इसी के साथ शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, प्रिया पूनिया का भारतीय महिला T20 team में चयन हुआ है, वह किस राज्य की रहने वाली है? इसके चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए है राजस्थान राज्य की, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश राज्य की, ऑप्शन सी है कर्नाटक राज्य की, ऑप्शन डी है झारखंड राज्य की। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, राजस्थान राज्य के चूरू जिले की, यानी कि प्रिया पूनिया का भारतीय महिला T20 में चयन हुआ है, वह राजस्थान राज्य के चूरू जिले की रहने वाली है। आपको जो पिक्चर दिखाई गई है प्रिया पूनिया की है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट स्लाइड पर जान लेते हैं राजस्थान के बारे में। राजस्थान की जो कैपिटल है वो है जयपुर। इसके अलावा राजस्थान के जो चीफ मिनिस्टर है वो है अशोक गहलोत, ये राजस्थान के चीफ मिनिस्टर है। और राजस्थान की जो पॉपुलेशन है यानी कि जनसंख्या है वो है 6.89 करोड़। और यहाँ के जो ऑफिशियल एनिमल है वो है कैमल और चिंकारा, ये राजस्थान के ऑफिशियल एनिमल है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने किसानों के लिए कालिया योजना को मंजूरी प्रदान की है? इसके चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए है ओडिशा राज्य ने, ऑप्शन बी है बिहार राज्य ने, ऑप्शन सी है गोवा राज्य ने, ऑप्शन डी है मणिपुर राज्य ने। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, ओडिशा राज्य ने। ओडिशा राज्य ने किसानों के लिए कालिया योजना को मंजूरी प्रदान की है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट स्लाइड पर जान लेते हैं इस क्वेश्चन से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी। सबसे पहले देखते हैं हम कालिया की फुल फॉर्म। कालिया की जो फुल फॉर्म है वो है Krishak assistance for livelihood income augmentation, ये कालिया की फुल फॉर्म है। इसके अलावा इस योजना में राज्य के 92% किसानों को कवर किया जाएगा।
इस योजना के लिए सरकार ने 10,000 करोड़ रुपए की मंजूरी दी है। इसमें किसानों को 5,000 रुपए की दर से रबी की फसल और खरीफ की फसल के लिए 10,000 रुपए की वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। और ये योजना किस राज्य ने शुरू की है? तो वह ओडिशा राज्य ने। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट स्लाइड पर जान लेते हैं ओडिशा के बारे में। ओडिशा की जो कैपिटल है वो है भुवनेश्वर। ये ओडिशा की कैपिटल है। इसके अलावा ओडिशा की जो चीफ मिनिस्टर है वो है नवीन पटनायक और ओडिशा के जो गवर्नर है वो है गणेशी लाल। ये ओडिशा के गवर्नर है। और ओडिशा की जो पॉपुलेशन है यानी कि जनसंख्या है वो है 4,19,74,218। ये ओडिशा की पॉपुलेशन है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सेशन पसंद आ रहा हो तो लाइक बटन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? इसके चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए है 19 दिसंबर को, ऑप्शन बी है 20 दिसंबर को, ऑप्शन सी है 21 दिसंबर को, ऑप्शन डी है 22 दिसंबर को। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी 22 दिसंबर को। राष्ट्रीय गणित दिवस 22 दिसंबर को मनाया जाता है। और ये किसकी याद में मनाया जाता है? तो वो है महान गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन की याद में राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट स्लाइड पर जान लेते हैं इस क्वेश्चन से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी। इस दिवस की घोषणा प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने 26 फरवरी 2006 को की थी। तब से 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है। ये दिवस महान गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन की स्मृति में मनाया जाता है। श्रीनिवास रामानुजन का जन्म 22 दिसंबर 1887 को मद्रास प्रेसिडेंट के ईरोड में हुआ था। तो ये थी इस क्वेश्चन से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रीवा गांगुली दास को किस देश में भारत का उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है? इसके चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए अफगानिस्तान में, ऑप्शन बी है बांग्लादेश में, ऑप्शन सी है दक्षिण अफ्रीका में, ऑप्शन डी है ऑस्ट्रेलिया में। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी बांग्लादेश में। रीवा गांगुली दास को बांग्लादेश में भारत का उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है। और आपको जो पिक्चर दिखाई गई है रीवा गांगुली दास की है।
चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट स्लाइड पर जान लेते हैं बांग्लादेश के बारे में। बांग्लादेश की जो कैपिटल है वो है ढाका। ये बांग्लादेश की कैपिटल है। और बांग्लादेश के जो प्रेसिडेंट है वो है अब्दुल हामिद। ये बांग्लादेश के प्रेसिडेंट है। और बांग्लादेश की जो पीएम है वो है शेख हसीना। ये बांग्लादेश की पीएम है। बांग्लादेश के जो चीफ जस्टिस है वो है सैयद मोहम्मद हुसैन। ये बांग्लादेश के चीफ जस्टिस है। और आपको जी ये फ्लैग दिखाया गया है, ये बांग्लादेश का फ्लैग है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सेशन पसंद आ रहा हो तो लाइक बटन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसके अलावा आप वीडियो को शेयर भी कर दें ताकि बाकी लोग भी हमारे साथ जुड़ जाए और इस वीडियो को देख सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइम मैगजीन के 25 प्रभावशाली किशोरों में भारतीय मूल के कितने छात्र शामिल हुए हैं? इसके चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए है 4 छात्र, ऑप्शन बी है 3 छात्र, ऑप्शन सी है 5 छात्र, ऑप्शन डी है 2 छात्र। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 3 छात्र। टाइम मैगजीन के 25 प्रभावशाली किशोरों में भारतीय मूल के 3 छात्र शामिल हुए हैं। आपको जो पिक्चर दिखाई गई है वो 3 छात्र हैं जो टाइम मैगजीन के 25 प्रभावशाली किशोरों में भारतीय मूल के 3 छात्र शामिल हुए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट स्लाइड पर जानते हैं इस क्वेश्चन जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी। इसमें जो 3 छात्र शामिल हुए हैं उनके नाम इस प्रकार हैं: छात्रा काव्य कोपारापू, ऋषभ जैन, अमिका जॉर्ज। ये उन 3 छात्रों के नाम हैं। आइए जान लेते हैं थोड़ा टाइम मैगजीन के बारे में। टाइम मैगजीन के जो एडिटर है वो है एडवर्ड फेलसेंटल। ये टाइम मैगजीन के एडिटर है। टाइम मैगजीन की जो फर्स्ट इश्यू डेट है, यानी कि इसको जो पहली बार जारी किया गया था वो किया गया था 3 मार्च 1923 को। और इसकी जो फ्रीक्वेंसी वो है वीकली, यानी कि ये हर वीकली पब्लिश किया जाता है। और इसकी जो कैटेगरी है वो है न्यूज़ मैगजीन। ये न्यूज़ मैगजीन कैटेगरी के अंतर्गत आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला रेलवे विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? इसके चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए है बिहार राज्य में, ऑप्शन बी है कर्नाटक राज्य में, ऑप्शन सी है गुजरात राज्य में, ऑप्शन डी है मध्य प्रदेश राज्य में। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी गुजरात राज्य में। भारत का पहला रेलवे विश्वविद्यालय गुजरात राज्य में स्थापित किया जाएगा। गुजरात में कहाँ पर? बड़ोदरा में। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट स्लाइड पर जान लेते हैं गुजरात के बारे में। गुजरात की जो कैपिटल है वो है गांधीनगर। ये गुजरात की कैपिटल है। इसके अलावा गुजरात के जो चीफ मिनिस्टर है वो है विजय रूपानी। ये गुजरात के चीफ मिनिस्टर है। और गुजरात के जो गवर्नर है वो है ओम प्रकाश कोहली। ये गुजरात के गवर्नर है। गुजरात की जो पॉपुलेशन है यानी कि जनसंख्या है वो है 6.27 करोड़। ये गुजरात की पॉपुलेशन है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सेशन पसंद आ रहा हो तो लाइक बटन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने आधिकारिक तौर पर दुनिया का सबसे लंबा समुद्री क्रॉसिंग पुल खोल दिया है? इसके चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए है जापान ने, ऑप्शन बी है चीन ने, ऑप्शन सी है अमेरिका ने, ऑप्शन डी है भारत ने। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी चीन ने। चीन ने आधिकारिक तौर पर दुनिया का सबसे लंबा समुद्री क्रॉसिंग पुल खोल दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट स्लाइड पर जान लेते हैं चीन के बारे में। चीन की जो कैपिटल है वो है बीजिंग। ये चीन की कैपिटल है। और चीन के जो प्रेसिडेंट है वो है शी जिनपिंग। ये चीन के प्रेसिडेंट है। और चीन की जो करेंसी वो है रेनमिनबी। ये चीन की करेंसी है। और चीन की जो पॉपुलेशन है यानी कि जनसंख्या है वो है 138.64 करोड़। ये चीन की जनसंख्या है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मोबाइल कांग्रेस 2018 की मेजबानी किस शहर ने की? इसके चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए है नई दिल्ली ने, ऑप्शन बी है बेंगलुरु ने, ऑप्शन सी है चेन्नई ने, ऑप्शन डी है मुंबई ने। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए नई दिल्ली ने। भारतीय कांग्रेस मोबाइल 2018 की मेजबानी दिल्ली शहर ने की है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट स्लाइड पर जान लेते हैं दिल्ली के बारे में। दिल्ली के जो सीएम है वो है अरविंद केजरीवाल। ये दिल्ली के सीएम है। और इसके अलावा दिल्ली के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है वो है अनिल बैजल। ये दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर है। और दिल्ली की जो पॉपुलेशन है यानी कि जनसंख्या है वो है 2.83 करोड़। ये दिल्ली की जनसंख्या है।
तो ये थी दिल्ली के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी। इसी के साथ आज का वीडियो यही समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसके अलावा आप वीडियो को लाइक जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि बाकी लोग भी हमारे साथ जुड़ जाए और वीडियो को देख सकें। हम फिर मिलते हैं हमारे अगले current affairs के वीडियो में। तब तक के लिए thank you.